जो प्रमोद कृष्ण जी कह रहे हैं तो प्रमोद कृष्ण जी वास्तव में अपने नंबर बढ़ाने के लिए कह रहे हैं। प्रमोद कृष्ण जी शगुफा छोड़ दिया कि प्रियंका जी लड़ जाएं तो हमारे नंबर भी बढ़ जाएंगे और हमको अगल बगल से चुनाव लड़ने को अजय राज ने उनसे ज़्यादा होशियार चालाक निकले प्रमोद कृष्ण जी। प्रमोद कृष्ण जी शुरू से चालाक रहे, इनका नाम प्रमोद त्यागी था। तो इन्होंने सोचा लाइए मौके का हम भी फ़ायदा उठाएं, तो हम ये कह दें कि अगर प्रियंका जी लड़ती हैं तो वो जीत जाएंगे। अब उनका कहना क्या है यहाँ पे कि अगर प्रियंका जी को लड़ाना है तो उनको प्रधानमंत्री पद में करिए, तो मोदी वर्सेस प्रियंका हो। तो ये अपनी जगह तो ठीक कह रहे हैं, पर प्रियंका जी अब आउटडेटेड हो गई हैं।
अच्छा।
प्रियंका जी की बहुत शुरू से महत्वाकांक्षा रही, मगर सोनिया जी के सामने पुत्र मोह है। रियल बात यह है कि सोनिया जी प्रियंका जी को पहले वो करती हैं। प्रियंका जी का आज से 20 साल पहले एक क्रेज था, चूँकि नई एज की थी, अब उनकी एज भी ढल गई है और पॉलिटिकल रूप से आउटडेटेड हो गए। देखिए एज का और चेहरे का बहुत फ़र्क पड़ता है। ये सपा के शासन में कैराना गए थे और इन्होंने कहा था वहाँ कोई भी पलायन नहीं हुआ। तो ये विवादास्पद व्यक्ति हैं, इनकी सब जगह वो मोदी सरकार की बड़ाई करते हैं, संसद की बड़ाई की थी। इनकी बात में ना इतना दम है और इनकी ये बात जो है ये Congress में टूटन ला देगी। I N D I का गठबंधन 2024 तक ये असर जाएगा कि कौन चुनाव लड़ेगा और ये सारे दल जो हैं इनसे अलग हो जाएंगे।
नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं HDV News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। एक बड़ा बयान दिया गया है Congress नेता प्रमोद कृष्णम के द्वारा। उनका कहना है कि PM उम्मीदवार Priyanka Gandhi को बनाया जाना चाहिए और पूरे देश भर में ये कैंपेन चलाया जाना चाहिए PM वर्सेस Priyanka Gandhi. यानी कि सीधे तौर पर अब राहुल गांधी भी PM उम्मीदवार के लिए नहीं देखे जा रहे हैं और ये जो है इशारा इंडिया अलायंस को दे दिया गया है कि भैया चाहे जो भी हो लेकिन जो PM उम्मीदवार है वो Congress की ओर से ही होगा। अब तो नाम भी सामने आ गया है कि Priyanka Gandhi Vadra ही PM उम्मीदवार बनाई जानी चाहिए। आपको याद होगा अभी हाल ही में दो तीन दिन पहले जो UP के नए नए अध्यक्ष बने हैं अजय राय, उन्होंने भी ये स्टेटमेंट दिया था और कहा था कि अगर Priyanka Gandhi Vadra बनारस से इलेक्शन लड़ना चाहती हैं तो वो आए, इलेक्शन लड़े, Congress के एक एक कार्यकर्ता उनके लिए तैयार हैं, मेहनत करेंगे। तो इस मामले को लेकर के चर्चा करने के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं अजय पत्रकार जी और हम इनसे जानेंगे कि क्या इस खबर के बाद, इस बयान के बाद इंडी गठबंधन में फूट देखने को मिलेगी या नहीं मिलेगी, क्योंकि अभी तक गठबंधन के द्वारा ये कहा जा रहा था कि हम चुनाव जीतने के बाद ये देखेंगे कि कौन प्रधानमंत्री बनेगा, लेकिन यहाँ पर तो ये पहले से ही बातें कही जा रही हैं कि कौन प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार होगा। अजय जी, स्वागत है आपका। सबसे पहला सवाल कि आखिर ये प्रमोद कृष्णम के द्वारा जो बयान आया है कि Priyanka Gandhi Vadra को प्रधानमंत्री उम्मीदवार बनाया जाना चाहिए, क्या कहेंगे इस पर?
देखिए, ऐसा है जो प्रमोद कृष्ण जी कह रहे हैं, तो प्रमोद कृष्ण जी वास्तव में अपने नंबर बढ़ाने के लिए कह रहे हैं। प्रमोद कृष्ण जी 2014 में प्रियंका जी के फेवर में बोल करके तो उनको टिकट मिल गई थी, वो पाँचवें नंबर पे रहे थे और बहुत बुरी स्थिति हुई थी उनकी संभल से चुनाव लड़ने पे। तो हुआ क्या है कि अजय राय ने जो ये कहा है 18 अगस्त को, तो उन्होंने इसलिए कहा, वो जान रहे थे कि बनारस में बहुत काम हुआ है, उधर kashi वाला काम हुआ है, उसका मंदिर का हुआ है, तमाम ऐसे काम हुए, अस्सी घाट निर्माण हो गए, तमाम वहाँ डेवलपमेंट के बहुत बड़े बड़े काम हुए। तो जान रहे थे कि मोदी का वजन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। दूसरी बात है कि वहाँ की पब्लिक जो है मोदी को जिताना चाहती है, क्योंकि मोदी ने बनारस में आज़ादी के बाद से सबसे ज़्यादा काम अब हुआ है, या थोड़ा पुरुषोत्तम दास टंडन जी के समय हुआ था। तो वो देख रहे हैं कि लोग कमलापति त्रिपाठी से ज़्यादा भी काम हुआ है, बहुत ज़्यादा हर पब्लिक, तो वो खुद लड़ना नहीं चाह रहे हैं, जान रहे हैं बुरी तरीके से हार जाएंगे, जमानत जब्त हो जाए। तो उन्होंने एक शगुफा छोड़ दिया कि प्रियंका जी लड़ जाएं तो हमारे नंबर भी बढ़ जाएंगे और हमको अगल बगल से चुनाव लड़ने को जाएगा। अजय राज ने उनसे ज़्यादा होशियार चालाक निकले प्रमोद कृष्ण जी। प्रमोद कृष्ण जी शुरू से चालाक रहे, इनका नाम प्रमोद त्यागी था। तो इन्होंने सोचा लाइए मौके का हम भी फ़ायदा उठाएं, तो हम ये कह दें कि अगर प्रियंका जी लड़ती हैं तो वो जीत जाएंगे। अब उनका कहना क्या है यहाँ पे कि अगर प्रियंका जी को लड़ाना है तो उनको प्रधानमंत्री पद में करिए, तो मोदी वर्सेस प्रियंका हो। तो ये अपनी जगह तो ठीक कह रहे हैं, पर प्रियंका जी अब आउटडेटेड हो गई हैं।
अच्छा, लेकिन यहाँ पर एक सवाल और उठता है कि तमाम जो Congress के सीनियर लीडर्स भी हैं वो इस वक्त राहुल गांधी को लेकर के मेहनत कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा उनको रीलॉन्च किया जाता है और ये बार-बार दिखाने की कोशिश की जा रही है कि ये बेस्ट PM candidate हो सकते हैं। लेकिन इस बीच ये कहा जाना कि Priyanka Gandhi Vadra को प्रधानमंत्री उम्मीदवार बनाया जाए, क्या इसमें ये नजर नहीं आता कि Congress के अंदर ही दो गुट है, विपक्ष की तो फिर बात ही छोड़ दीजिए।
देखिए, Congress के अंदर दो गुट हैं, बहुत क्लियर कट हैं। प्रियंका जी की बहुत शुरू से महत्वाकांक्षा रही, मगर सोनिया जी के सामने पुत्र मोह है। रियल बात यह है कि सोनिया जी प्रियंका जी को पहले वो करती हैं। प्रियंका जी का आज से 20 साल पहले एक क्रेज था, चूँकि नई एज की थी, अब उनकी एज भी ढल गई है और पॉलिटिकल रूप से आउटडेटेड हो गए। देखिए, एज का और चेहरे का बहुत फ़र्क पड़ता है, बहुत ही ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। तो है क्या है कि प्रियंका जी के पास ना अब वो भाषण की शक्ति रही। उस समय चूंकि इंदिरा जी एक्सपायर हुई थी, राजीव गांधी हुए थे, तो वो जिस समय वो करती थी ऐसे इंदिरा जी के स्टाइल में, अब वो चीज़ काफ़ी वो हो गई। दूसरा क्या है कि प्रियंका जी का ये है कि सोनिया जी पूर्णतः विश्वास नहीं करती हैं। दूसरा राहुल में यह है कि सुबह से रात तक राहुल मेहनत कर लेता, प्रियंका जी ना इतनी कभी पदयात्रा कर सकती। ये वास्तव में हकीकत है, छः बजे के बाद प्रचार दो चार जगह प्रियंका जी का जब उनको स्काई लाइफ के तरीके लाया गया तो प्रियंका जी को रिस्पांस मिला, परंतु है क्या राजनीति में आप तब संभव प्रधानमंत्री वगैरह जब सुबह से शाम तक आप बहुत मेहनत करें। ये जितने प्रधानमंत्री थे बहुत मेहनत करते थे। आप सुने संसद में रात को दो बजे तक बहस हुई है। अब ये जो सांसद नहीं कर पाते, राहुल गांधी नहीं कर, राहुल गांधी के पिताजी ने संसद में की, इंदिरा गांधी ने काफ़ी देर तक, और उन्होंने अब राहुल को, राहुल तब भी तो इनके अंदर ना वो स्टेमिना ना कुछ, ये एक्चुअली में अपने नंबर बढ़ा के चाह रहे हैं कि हमको संभल से लड़ने को मिल जाए। अच्छा, आपको इनके बारे में और बता दें
अच्छा, उनका ये भी कहना है कि Priyanka Gandhi Vadra जो है ज़्यादा पॉपुलर हैं, इसलिए कार्यकर्ताओं को ज़्यादा मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और वो आसानी से इलेक्शन लड़ सकती हैं, जीत सकती हैं।
भैया, अब वो जमाने चले गए, आपको बता रहे हैं वो जमाने चले गए पॉपुलर।
नहीं, मेरा सवाल ये है कि क्या राहुल गांधी पॉपुलर नहीं है? क्योंकि अभी कुछ दिन पहले सुप्रिया श्रीनेत भी ये बोल रही थी कि राहुल गांधी के एक सोशल मीडिया पोस्ट पर कई मिलियन व्यूज आ जाते हैं, बहुत सारे शेयर हो जाते हैं, बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं। तो ये बात वो जताना चाह रही थी कि राहुल गांधी मोदी से भी ज्यादा पॉपुलर हैं।
एक्चुअली में इनके यहाँ लॉबी चल रही है, पूरी पूरी लॉबी, और लॉबी ये है कि जो राहुल के खास थे उनको उपेक्षित भी करवाया प्रियंका लॉबी ने सोनिया जी से मिलकर के। तमाम 2014 को उसमें तमाम कॉन्ट्रैक्ट दे दिए गए प्रियंका जी के जो खास लोग थे। आपको एक चीज़ और क्लियर कर दें, आपने गौर किया होगा 2014 में एकदम से राहुल जी और अजय माकन एकदम से दौड़ करके गए, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और पन्ना फाड़ दिए। उस समय मनमोहन सिंह प्राइम मिनिस्टर थे, मतलब उसके बाद चुनाव होने थे तो वो फॉरेन में थे और फाड़ दिए तो उस समय मनमोहन सिंह के अगेंस्ट में, बाद में मनमोहन सिंह से उनकी बात भी हुई। तो है क्या, प्रियंका लॉबी शुरू से लगी हुई है और इधर एक राहुल लॉबी है। सोनिया जी पे दबाव बना के इन्होंने ज्योतिरादित्य सिंधिया को और पायलट को इन्होंने नहीं बनने दिया, प्रियंका जी ने उन्होंने और सोनिया जी ने नहीं नहीं कानून, बाद में इन लोगों ने रिजाइन कर दिया। अब बात कही थी, क्या मैं बताऊं, अभी पोल खोलूं, मुझको मेरे मुंह मत खुलवाओ। तो हुआ क्या है कि इनको शुरू से दोनों की लॉबिंग है। उधर रॉबर्ट वाड्रा वगैरह वाली टीम लगी, रॉबर्ट वाड्रा भी चाहते हैं कि मेरी बीवी अगर प्राइम मिनिस्टर बन जाए, कुछ बन जाए, मगर ऐसा हिंदुस्तान में अब संभव बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि राहुल की भी पोजीशन। दूसरी बात क्या है, आपको एक चीज़ क्लियर कर दें कि पचपन हज़ार वोटों से राहुल गांधी हार गए थे अमेठी, वो सीट जो कभी अमेठी हारे नहीं लोग, सिर्फ एक कभी, हाँ, सिर्फ एक बार दो हज़ार उन्नीस सौ सतहत्तर में हारे हैं जनता पार्टी के समय, इंदिरा जी दोनों लोग।
Congress का गढ़।
दूसरा पचपन हज़ार से हारे, वास्तव में लगभग सवा दो लाख वोटों से हारे थे, इसलिए हारे थे। सपा ने अपना कैंडिडेट नहीं लड़ाए, सभी पार्टियों ने अपने कैंडिडेट नहीं लड़ाए थे, सभी ने समर्थन किया था। कम्युनिस्ट पार्टी के सारे गुटों ने मिल के रैली निकाली थी, बड़े नेता गए थे वहाँ, मुलायम सिंह गए थे और वो गए थे अखिलेश और पूरा वोट डलवाया था, पूरा वोट डलवाया था, तब इनको, इनको जो वोट मिला है ये साढ़े पचपन हज़ार से ये हारे। इसके अलावा डेढ़ लाख वोट सपा का था जो इनको मिल गया। अगर ये सब अगर अपने चुनाव लड़ते हैं तो राहुल गांधी लगभग ढाई लाख वोटों, वोटों दो लाख से हारते हैं। दूसरी बात आपको बताना है, रायबरेली में भी सोनिया जी का एवरेज बहुत गिरा है। अगर इस बार सपा लड़वाएगी या बसपा अपने लड़ाएगी, बसपा क्लियर कट कह चुकी। तो मैं बता रहा हूँ कि दोनों सीटें हारे हैं, हार रहे हैं बुरी तरीके। और ये वहाँ पे अब जो है अमेठी पे इनका जीत पाना इसलिए मुश्किल नहीं है। उनका ये कहना कि अभी ये बैरंग दूल्हा हो गया।
अच्छा, लेकिन इस बीच सवाल तो ये भी उठता है कि अगर Priyanka Gandhi Vadra को प्रधानमंत्री उम्मीदवार बनाया जाता है, उन्हें चुनाव लड़वाया जाता है, तो क्या विपक्ष के जो तमाम लीडर्स हैं, चाहे फिर हम बात नीतीश कुमार की करें, ममता बनर्जी की करें, अखिलेश यादव की करें, तो क्या ये लोग मानेंगे, उन्हें प्रधानमंत्री पद के रूप में स्वीकार करेंगे?
आपको बताना है कि इनके नाम की घोषणा हुई, सबसे पहले शशि थरूर अपने लिए कहेगा। शशि थरूर ऐसा व्यक्ति है जो Congress से चुनाव लड़ा, अभी तक के इतिहास में पहली बार नेहरू फैमिली के खिलाफ सबसे ज़्यादा, इनसे ज़्यादा काबिल शशि थरूर विद्रोह कर देगा। दूसरी Congress में कई लोग, खड़गे जी भी चाहते हैं कि उनका नाम आ जाए, खड़गे जी भी चाहते हैं, अब नाम न लें बात अलग, दिग्विजय सिंह बैठे हुए हैं अलग, दिग्विजय सिंह Priyanka Gandhi के नाम पर का, तो एक हाँ वही बता, तो Congress के कई लीडर चिढ़ जाएंगे कि उनको नहीं, सोनिया जी ने ये इनको, तो उनसे तो बेहतर हम हैं, Congress के कई लीडर।
ये तो Congress के लीडर्स हो गए जो विपक्षी गठबंधन।
फिर आपको बताना है ममता बनर्जी तुरंत विद्रोह कर देंगे। I N D I गठबंधन आप समझ लीजिए बिख-, इसी उससे बिखर जा रहा है, इन्हीं नामों से, सिर्फ चर्चाओं से। kejriwal का साफ कहना है कि हम बहुत पढ़े लिखे, तब kejriwal कहेंगे प्रियंका की क्वालिफिकेशन क्या है, उनके हस्बैंड वाड्रा जो बर्तन का व्यापारी, व्यापारी है उसकी क्वालिफिकेशन क्या है, राहुल गांधी के उससे तुरंत kejriwal ले आएंगे इनकी डिग्री क्या है, असली है कि नकली है। और kejriwal फिर इसके ममता बनर्जी के बाद आप समझ लीजिए B R S, T R S, Stalin भी अपने को ज़्यादा वो समझते हैं, और शरद पवार जी हैं वो ये भी कह सकते हैं उनसे ज़्यादा काबिल तो हमारा भतीजा अजीत है, कहो एक हो जाए दोनों लोग। तो आपको बताना है विद्रोह हो जाएगा और सब लोग फिर कैसे वो बर्दाश्त कर लेंगे। नीतीश कुमार, नीतीश कुमार ने इतनी मेहनत की है, सब लोगों ने मेहनत की, तो आपको बताना कतई भी Priyanka Gandhi को अगर नाम भी लिया गया तो विद्रोह हो जाएगा। दूसरी बात, Priyanka Gandhi बनारस से दूर रही, आपको बताना है सोनिया जी रायबरेली से चुनाव नहीं लड़ेंगी, उनकी ओल्ड एज हो गई, उनकी जगह Priyanka Gandhi चुनाव लड़ेंगी। उधर हो सकता है मेनका गांधी भी न लड़ें सुल्तानपुर से, तो उधर सोनिया जी नहीं लड़ेंगे, इधर हो सकता ये ना लड़े मेनका गांधी, ये रायबरेली से लड़ेंगी, बहुत टफ फाइट होगी, मगर इनके हारने के चांस ज़्यादा होंगे क्योंकि इनका वोट ऑफ परसेंटेज गिर गया। अब प्रमोद कृष्णम जी जो हैं, सिर्फ ये उनके लिए कह रहे हैं, मैं आपको बता देना उनके बारे में, ये सपा के शासन में कैराना गए थे, अब इन्होंने कहा था वहाँ कोई भी पलायन नहीं हुआ, तो ये विवादास्पद व्यक्ति हैं, इनकी सब जगह वो मोदी सरकार की बड़ाई करते हैं, संसद की बड़ाई की थी, इनकी बात में ना इतना दम है और इनकी ये बात जो है ये Congress में टूटन ला देगी। आईएनडीआई का गठबंधन 2024 तक ये असर जाएगा कि कौन चुनाव लड़ेगा और ये सारे दल जो हैं इनसे अलग हो जाएंगे, अलग हो ही चुके हैं।
फिलहाल अजय पत्रकार जी का कहना है कि जिस तरीके से स्टेटमेंट दिया गया है acharya pramod krishnam के द्वारा, तो जाहिर तौर पर न सिर्फ Congress में यह बड़ी फूट साबित होगी बल्कि विपक्षी गठबंधन में भी फूट का ये बड़ा जरिया होगा। फिलहाल इस खबर के लिए आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।